असलाम वलेकुम फ्रेंड्स दिस इस मेनाज एंड वेलकम बैक टो मैं चैनल कैसे है आप सब आप सब आप सब अच्छे ही होंगे आप सब अपना ध्यान रखिए और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिए आज मैं बनाने जा रही हूँ कोखनी स्टाइल में बहुती बिसमिल्ला से शुरू करते हैं सबसे पहले एक पैन में या फिर तवे पर दो कप सुकट कोलिम जिसे कुछ लोग सुखा जवला भी बोलते हैं तो इसे हमें मेडियम टू लो फ्लेम पर हलकी हलकी खुश्बू आने तक भूल लेना है चमसे से कंटिनूसली हिलाते रहे ध्यान रहे कहीं से ये जले नहीं क्योंकि ये जल्दी भूना जाता है खुश्बू इसकी आने लगी है तो अब फ्लेम से हटा दे चले अभी इसे हम एक प्लेट में निकाल देते हैं अब एक पैन में ट्वेंड़ हाफ टेबल स्कून तेल डाल दे फ्लेम को हमने मीडियम पर ही रखा है और हम लेंगे ट्व मीडियम साइस की प्याज इस तरह कट करके चार से पांच हरी मिर्च को भी कट करके लें मिर्चों का इस्तेमाल आप अपने हिसाब से कर सकते हैं जैसे आपको पसंद एक चोटी साइस की टमाटर जिसकी बीज और रस को निकाल कर कट कर लें और आट से दस कड़ी पत्ता तेल हमारा गरम हो चुका है अब इसमें हम कट केवे प्याज को डाल देंगे इससे अच्छे से मिला लें और हाँ हस्भी जाय का नमक डाला ना भूलें प्याज अपना रंग जब बदनने लगेगा तब इसमें कुछ और मसाले एट कर लेंगे चले अब देखे प्याज क्रिस्पी होने लगा है तो इसमें आप शामिल करते हैं वन फोर टीस्पून से भी थोड़ा सा कम हल्दी पाउडर वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और इसी के साथ कटीवी हरी मिर्चे और कड़ी पता भी एट कर दें चमस से इसे अच्छे से मिलाते जाएं फ्लेम अभी भी हमारा मीडियम टू लोग की तरफ ही है अब इसमें शामिल कर दें टमाटर इसे भी मिला लें अच्छे से मिला लेने के बाद भूनावा कोलिम डाल दें अब इसे खूब अच्छे तरीके से मिलाना है बस अब एक से दो मिनिट के बाद फ्लेम को आफ कर लें कटावा फ्रेश हरा धनिया से गार्निश कर लें हमारा क्रिस्पी सुकट कोलिम रेडी है चले इसे सब कर लेते हैं इसे चावल की रोटी और दाल के साथ खाने में बहुत मज़ा आता है अगर किसी रोज खाना बनाने में वर्फ की कमी हो तो इस जटपड बनने वाली रेसिपिक के बारे में जरूर सोचें वैसे सोचना क्या है इसे आप बनाए और खा के देखें एक दफा जरूर ट्राइ करें वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट जरूर करें मुझे आपके कमेंट का इंतिजार है और हाँ अपने अज़ुकारे में शेयर करना ना भूलें इस तरह के मज़ेदार रेसिपि के लिए मेरे चनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज कर लें साथी साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताके नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएं फिर मिलेंगे एक नए रेसिपि के साथ तिल देन बाइबाई